नमस्ते दोस्तों दोस्तों स्क्रीन पे आप देख सकते हो डाइट एडमिशन नोटिस। तो इसका ऑनलाइन एडमिशन चल रहा है, तो अभी कैसे करना है मैं आप सभी को दिखाऊंगा। तो गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और वहाँ पे टाइप करना है W W W dot S C E R T Arunachal dot nic dot in. तो ऐसे टाइप करके आपको सर्च कर देना है गूगल क्रोम ब्राउज़र पे। तो सर्च करने के बाद ये जो इस तरह के इंटरफेस मिलेगा, तो इस पर आपको पहुंचा दिया जाएगा ये पेज पे। तो यहाँ पे क्या करना है, इसको थोड़ा सा आराम से स्लाइड करके ऊपर की ओर खींचना है। तो खींचने के बाद नीचे पे आप देख सकते हो नोटिस बोर्ड है नीचे पे। तो उस नोटिस बोर्ड के जस्ट नीचे के टॉप पे आपको देखने को मिल रहा होगा डाइट एडमिशन लिंक। तो वहाँ पे आपको क्लिक करना है और उस पे क्लिक करने से आपको एक लिंक दिया जाएगा। तो उसको डाउनलोड पे क्लिक करके तो डाउनलोड कर लेना है। तो करने के बाद आपको एक लिंक मिलेगा, तो उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, थोड़ा वेट करना है। तो वो जो आपको दूसरा पेज पे लेके चला जाएगा। तो जैसे कि अभी लोडिंग हो रहा है, तो यहाँ पे आपको क्या होगा कि वो फॉर्म फिलअप का वो जो फर्स्ट पेज जो आएगा, तो टोटल यहाँ पे तीन पेज होगा। तो फर्स्ट पेज पे आपको यहाँ पे अच्छा से पढ़ लेना है, कुछ कुछ इंस्ट्रक्शन दिया है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए वो सब दिया है। तो वो सबको देख के यहाँ पे नीचे पे आपको सब कुछ को बेसिक इन्फॉर्मेशन को भर देना है। और सेकंड पे क्लास टेन ट्वेल्व एजुकेशन क्वालिफिकेशन कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। और थर्ड पे कुछ पे फॉर्म फॉर्म फी का पेमेंट का कुछ ये को अपलोड कर देना है। तो एक चीज़ याद रखना है कि यहाँ पे ईमेल डालना है, नेम ऑफ the DIETs. तो यहाँ पे कौन सा DIETs में आप फॉर्म फिलअप करना चाहते हो, जैसे कि चांगलांग और पासीघाट ड्राइंग, सेपा, ऐसे करके यहाँ या चुली, ऐसे करके बहुत सारा है। इसमें आप अपना हिसाब से चुन लेना है। उसके बाद नीचे पे आपका नाम को दे देना है और और यहाँ पे upload a passport size photograph. तो यहाँ पे आपको अपना पासपोर्ट अपलोड करना है। आपका पासपोर्ट हो या फिर जितना डॉक्यूमेंट्स है सबको आप पीडीएफ फॉर्म पे बना लेना है। और फादर्स मदर्स नेम और age, date of birth, permanent address, ये सब भर लेना है। और इसको कौन फिल फॉर्म फिलअप कर सकते हैं बोलने से, जो रिसेंटली ट्वेल्थ पास करके जो रिसेंटली क्लास ट्वेल्व पास किया है वो लोग भी फिलअप कर सकता है इसको। और इसका क्वालिफिकेशन वही है, ट्वेल्थ पास है।
तो वो लोग जो ट्वेल्थ पास होके रखा है वो लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। तो यहाँ बेसिक इन्फॉर्मेशन को आप भर लेना है, तो मैं यहाँ पे अपना हिसाब से यहाँ भर लूँगा, उसके बाद आप सब देख के भर लेना है। और डॉक्यूमेंट्स को कैसे अपलोड करेगा पासपोर्टों को, तो वहाँ ऐड फाइल पे क्लिक करके आपको यहाँ कुछ इस तरह के इंटरफेस मिलेगा। तो यहाँ पे select file from your device पे क्लिक करना है और यहाँ पे फाइल पे क्लिक करना है। फाइल पे क्लिक करके आप यहाँ पे आपका पासपोर्टों को कौन सा वाला है उसको सिलेक्ट कर लेना है। तो मेरा भी सब पीडीएफ फॉर्म पे बना के रखा हुआ है। सिलेक्ट करके यहाँ पे अपलोड कर देना है और अपलोड पे क्लिक कर देने से वो जो अपलोड हो जाएगा। तो लोडिंग हो रहा है जैसे आप देख सकते हो। उसके बाद दोस्तों ये जो फॉर्म फिलअप क्यों करता है, ये डाइट करना क्यों ज़रूरी है बोलने से, अगर आप टीचिंग प्रोफेशन में इंटरेस्टेड थे, आप एलिमेंट्री लेवल को पढ़ाना चाहते हो, एलिमेंट्री लेवल में टीचर बनना चाहते हो, ऐसे होने से आपको ये डाइट करना ज़रूरी है। तो ऐसे करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना होता है और ये जो नेक्स्ट पेज है, सेकेंड वाला पेज, फर्स्ट वाला पेज कंप्लीट हो गया। और यहाँ पे क्लास टेन कब पास किया था और उसका बोर्ड क्या था, सीबीएसई होने से सीबीएसई और ओपन से होने से आपका नियोस होगा, और मार्क, टोटल मार्क, परसेंटेज, उसके बाद मार्कशीट, वो सब अपलोड करना है। और मार्क पर्स ये जो अपलोड मार्कशीट और अपलोड पास सर्टिफिकेट, मेरा समय में दोनों का एक ही सर्टिफिकेट होता था, तो दोनों दोनों को दोनों जगह पे अपलोड कर देना है अगर आपका ऐसे है तो। उसके बाद कर लेने के बाद नीचे में आपको ट्वेल्थ का देना है, कौन से ईयर में ट्वेल्थ को पास किया और उसका सीबीएसई ना क्या है, कितना मार्क लिया है, टोटल मार्क कितना परसेंटेज है, वो सब ले डालना है। डालने के बाद यहाँ पे upload marksheet of class twelve और नीचे पे पास सर्टिफिकेट। तो मेरा समय पे क्लास ट्वेल्व पे मार्कशीट एक अलग से सर्टिफिकेट होता था और पास सर्टिफिकेट अलग से एक होता था। दोन, दोनों को यहाँ पे आप मार्कशीट में मार्कशीट को पास सर्टिफिकेट में पास सर्टिफिकेट को डाल के नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको लास्ट वाला पेज मिल जाएगा। तो मैं अपना हिसाब से इसको भरा लूँगा। तो दोस्तों मैं आप सभी को रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप टीचिंग लाइन में इंटरेस्टेड है तो एलिमेंट्री लेवल को पढ़ाना चाहते हो तो आप ये कोर्स कर सकते हो, डाइट कोर्स। उसके बाद यहाँ पे ये जो लास्ट पेज है तो इसमें आपको यहाँ पे फॉर्म का टू हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा। तो उसको क्या से क्या मोड ऑफ पेमेंट से पे किया है, Paytm, net banking, Google Pay, PhonePe, ये सबको आपको सिलेक्ट करना है। और नीचे पे उसका अगर आप पेटीएम, गूगल पे ऐसे अपना मोबाइल से किया है तो उसका स्क्रीनशॉट को यहाँ पे अपलोड करना है। और इनकेस अगर आप बैंक में डिपॉजिट किया है तो उसका रिसिप्ट को यहाँ पे अपलोड करना है ऐड फाइल पे क्लिक करके। उसके बाद नीचे पे येस करके आपको सबमिट कर लेना है। तो वो सब के लिए आपको कहाँ पे ट्रांसफर ट्रांसफ़र करना है ये सब कंफ्यूजन होने से यहाँ पे एक पीडीएफ जो है वो जो व्हाट्सएप पे घूम रहा था तो आप लोगों को भी मिला भी होगा। और ये आप उसी पेज पे वेबसाइट पे जाके भी इसको डाउनलोड कर सकता है, अभी भी कर सकता है। तो यहाँ पे सब कुछ डिटेल दे दिया है, उसको आप अच्छा से पढ़ लेना है फॉर्म फिलअप करने से पहले। उसके बाद ये लास्ट पे नीचे पे आपको यहाँ पे मिलेगा name of the DIET, name of the principal, bank account details, contact, email, तो ये सब दिया गया है। तो यहाँ पे आप कौन सा डाइट पे फॉर्म फिलअप करेगा उसका अकाउंट नंबर ऐसे को आईएफएससी कोड वगैरह को लेके वहाँ पे डिपॉजिट कर देना है, ट्रांसफ़र कर देना है। उसके बाद वो सब कर लेने के बाद आपको किस मोड ऑफ पेमेंट से किया है उसको यहाँ पे किसी एक को सिलेक्ट कर लेना है और सिलेक्ट करके उसका स्क्रीनशॉट को भी पीडीएफ बना के रखना है। ऑलरेडी ये जो फर्स्ट से तैयारी होना चाहिए। उसके बाद नीचे पे ऐड फाइल पे क्लिक करके आपको अपना वो स्क्रीनशॉट या फिर रिसिप्ट को अपलोड कर देना है। उसके बाद मैं सभी को माफ़ी चाहूँगा क्योंकि इसको बहुत लेट से अप, अप, अपडेट किया है और इसका शायद last date form fill up का लास्ट डेट जो ये बारह तारीख को है, तो उसको आप देख के कर लेना है, जल्दी से कर लेना है। और यहाँ पे लास्ट में ये जो डिक्लेरेशन है इसमें आप येस करके सबमिट कर देना है। तो इतना ही होगा फॉर्म फिलअप का, इतना यहाँ पे तकलीफ़ नहीं है, आप सब समझ जाएगा। तो आपको असिस्ट करने के लिए ये वीडियो मैंने बनाया है और अपलोड मैंने लेट से कर कर रहा है, तो उसके लिए मैं सभी से माफ़ी चाहूँगा। तो दोस्तों आज आठ तारीख है, अगस्त एट है, आज मैं अपलोड करूँगा एट अगस्त और इसका फॉर्म फिलअप का लास्ट डेट है बारह, तो ट्वेल्व अगस्त। तो ऐसे होने से नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व यानी कि फोर डेज बचा है। तो इस फोर डेज में भी आप मेरा इस वीडियो का मदद से आप अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हो। और मैं फिर से माफ़ी चाहूँगा कि मैंने लेट से अपडेट किया, तो बहुत बिजी होने के कारण मैं लेट से अपडेट किया, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ।
उसके बाद दोस्तों जितना भी मेरा व्यूअर्स है, मेरा जितना भी सब्सक्राइबर्स है और जितना भी इस वीडियो को देख रहे हैं, सुन रहे हैं मेरा बात को, तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सब मुझे सपोर्ट कीजिए और इस तरह की वीडियोस मैं लाता रहूँगा और आप सब मुझे प्यार दे। उसके बाद मैं नए नए फ्यूचर पे भी ऐसे ही ऑनलाइन फॉर्म फिलअप और टेक्निकल इश्यूज़ पे वीडियो बनाऊंगा और आप लोगों के असिस्ट करने की कोशिश करूंगा और डिजिटल वर्ल्ड को सपोर्ट करना चाहूँगा। तो आप सब मुझे सपोर्ट कीजिए और आपका प्यार दे और मैं आप लोगों के लिए मज़ेदार वीडियो और यूजफुल वाला, हेल्पफुल वाला वीडियोस लाता रहूँगा। तो दोस्तों इतना ही है आज का, और फॉर्म फिलअप तो इतना तकलीफ़ भी नहीं है, नॉर्मली है, आप सब भी पता ही होगा, बस मैंने ऐसे कर लिया आप लोगों को असिस्ट करने के लिए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए एक वीडियो और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.